नमस्कार, NLPS Hindi tutorial में आपका हार्दिक स्वागत है। इस सत्र में हम लॉकरों से संबंधित प्रक्रियाओं को समझेंगे। लॉगिन स्क्रीन से लॉगिन करने के बाद हम लॉकर आइकन पर क्लिक कर Lockers Module की स्क्रीन पर पहुंचेंगे। Lockers Module का उपयोग करने से पहले हमको लॉकरों को कॉन्फ़िगर करने की आवश्यकता होगी। लॉकर कॉन्फ़िगर करने के लिए स्क्रीन की दाईं ओर ऊपर स्थित कॉन्फ़िगरेशन आइकन पर क्लिक करें। लॉकर के विकल्प पर जाएं और किराया मास्टर पर क्लिक करें। किराया मास्टर की स्क्रीन खुलेगी। ERP system में लॉकरों के प्रकार के अनुसार श्रेणियां बनी हुई हैं। यदि पहले से किसी प्रकार के लॉकर को कॉन्फ़िगर किया गया होगा तो वहां स्क्रीन में सूची दिखेगी। पहले से जुड़े लॉकर को संपादन के विकल्प से संपादित किया जा सकता है। यदि किसी नई लॉकर श्रेणी को जोड़ना है तो हम दाहिनी ओर स्थित प्लस के निशान पर क्लिक करेंगे। एक पॉपअप स्क्रीन खुलेगी। सबसे पहले हम लॉकर का प्रकार चुनेंगे, लॉकरों की संख्या भरेंगे, लॉकर का आकार इंच या सेंटीमीटर या घन यानी क्यूबिक इकाई में भरेंगे, प्रभावी तिथि भरेंगे, लॉकर का किराया भरेंगे। किसी स्थिति में लॉकर तोड़ना पड़े तो तोड़ने का प्रभार भरेंगे, देर से किए गए भुगतान के लिए जुर्माना भरेंगे, किराया संग्रहण यानी वसूली की आवृत्ति चुनेंगे, लॉकर को साल में कितनी बार निःशुल्क खोल सकते हैं वह संख्या भी भरेंगे। अतिरिक्त बार लॉकर को खोलने का प्रभार कितना होगा यह भरेंगे। गैर रखरखाव चेतावनी महीने में कितनी बार मिलेगी वह संख्या भरेंगे। डैशबोर्ड के अलर्ट भाग में ऐसे खातों की सूचना मिलेगी जो परिचालन में नहीं है। लॉकर बंद करने के लिए अभ्यर्पण प्रभार यदि कोई है तो भरेंगे। लाल रंग के स्टार निशान वाले सभी फील्ड भरना अनिवार्य है। सुरक्षित करें पर क्लिक करने पर सफलता का संदेश आएगा। ओके पर क्लिक करेंगे। इसके साथ ही किराया मास्टर कॉन्फ़िगर हो जाएगा। अब हम कॉन्फ़िगरेशन के माध्यम से लॉकर्स में जाकर चाबी प्रबंधन अर्थात की मैनेजमेंट पर क्लिक करेंगे। आपकी जानकारी के लिए यदि पहले से किसी लॉकर के चाबी प्रबंधन की प्रक्रिया पूरी की गई है तो लॉकर का प्रकार चुनने पर उनकी सूची दिखेगी। इसे संपादन के विकल्प से संपादित किया जा सकता है।
यदि किसी लॉकर का चाबी प्रबंधन पहली बार करना है तो दाहिनी ओर स्थित प्लस के निशान पर क्लिक करेंगे। एक पॉपअप स्क्रीन खुलेगी। सबसे पहले हम लॉकर का प्रकार चुनेंगे, लॉकर की क्रम संख्या चुनेंगे, आवंटित लॉकर संख्या भरेंगे, लॉकर की चाबी संख्या भरेंगे। लाल रंग के स्टार निशान वाले सभी फील्ड भरना अनिवार्य है। सुरक्षित करें पर क्लिक करने पर सफलता का संदेश आएगा। ओके पर क्लिक करेंगे। इसके साथ ही संबंधित लॉकर के चाबी प्रबंधन के कॉन्फ़िगरेशन की प्रक्रिया पूरी हो जाएगी। इसी प्रकार सभी लॉकरों के चाबी प्रबंधन के कॉन्फ़िगरेशन की प्रक्रिया पूरी की जा सकती है। अब हम लॉकर से संबंधित लेन देन की प्रक्रिया को समझेंगे। ERP डैशबोर्ड में लॉकर आइकन पर क्लिक करेंगे। Lockers Module का पेज खुलेगा। आइए अब सबसे पहले हम लॉकर की उपलब्धता के विवरण की प्रक्रिया समझते हैं। उपलब्धता विवरण आइकन पर क्लिक कर उपलब्धता विवरण के पृष्ठ में प्रवेश करेंगे। लॉकर विवरण वाले भाग में कॉन्फ़िगरेशन के अनुसार संबंधित लॉकरों के आइकन कार्ड के रूप में दिखेंगे। साथ ही लॉकरों की संख्या, आवंटित लॉकरों और उपलब्ध लॉकरों की संख्या भी दिखेगी। संबंधित लॉकर कार्ड में क्लिक करने पर नीचे आवंटित लॉकर वाले भाग में आवंटित लॉकरों की सूची दिखेगी। उपलब्ध लॉकर वाले भाग में उपलब्ध लॉकरों की सूची दिखेगी। अब हम लॉकर के लिए आवेदन करने की प्रक्रिया समझेंगे। आवेदन करें आइकन पर क्लिक करेंगे। आवेदन विवरण का पृष्ठ खुलेगा। सदस्य विवरण वाले भाग में प्रवेश संख्या दर्ज करेंगे या खोज के माध्यम से सदस्य को खोजेंगे। सदस्य विवरण स्वतः प्रदर्शित होगा। लॉकर आवेदन विवरण वाले भाग में लॉकर का प्रकार चुनेंगे। आवंटित लॉकर संख्या चुनने पर लॉकर की चाबी संख्या कॉन्फ़िगरेशन के अनुसार स्वतः प्रदर्शित होगी। लॉकर खाता संख्या भरेंगे। किराए की राशि भी स्वतः प्रदर्शित होगी। परिचालन का प्रकार चुनने पर किराया भुगतान का प्रकार स्वतः प्रदर्शित होगा। सुरक्षा जमा राशि चुनेंगे, जमा खाता संख्या चुनेंगे, सुरक्षा राशि स्वतः प्रदर्शित होगी। लॉगिन तिथि ही आवेदन तिथि होगी। लेजर यानी खाता बही फोलियो संख्या भरेंगे। यदि परिचालन के प्रकार में संयुक्त परिचालन चुना जाता है तो संयुक्त खाता धारक का विवरण जोड़ना होगा। हमने यहाँ एकल परिचालन चुना है, इसलिए हम आगामी बटन पर क्लिक करेंगे। नामिती के लिए पृष्ठ खुलेगा। यदि नामिती पहले से ही PACS का सदस्य है तो उसकी प्रवेश संख्या दर्ज करने पर उसका विवरण स्वतः प्रदर्शित होगा।
इसमें नामिती का सदस्य से संबंध चुनना होगा और आगामी बटन पर क्लिक करना होगा। यदि नामिती पहले से PACS का सदस्य नहीं है तो उसका विवरण जोड़ना होगा। इसमें नामिती का फोटो और उसके हस्ताक्षर भी अपलोड करने हैं। आगामी पर क्लिक करेंगे। यदि नामिती नाबालिग है तो अभिभावक का विवरण भरना होगा। पहले की ही तरह यदि अभिभावक PACS का सदस्य है तो उसकी प्रवेश संख्या दर्ज करने पर उसके विवरण स्वतः प्रदर्शित होंगे। नामिती का सदस्य से संबंध भी चुनना होगा और आगामी पर क्लिक करना होगा। यदि अभिभावक सदस्य नहीं है तो उसका विवरण दर्ज करना होगा। उसका फोटो और उसके हस्ताक्षर भी अपलोड करने हैं। यहाँ नामिती से अभिभावक का संबंध भी चुनना होगा। अब समाप्त पर क्लिक करेंगे। पॉपअप में सफलता का संदेश आएगा, जिसमें एक खाता संख्या भी दिखेगी जो सिस्टम से जनरेट की गई होगी। अब हम किराया संग्रहण आइकन पर क्लिक कर लॉकर का किराया जमा करने की प्रक्रिया शुरू करेंगे। ग्राहक सूचना वाले भाग में प्रवेश संख्या दर्ज करेंगे या खोज के माध्यम से सदस्य को खोजेंगे। सदस्य विवरण स्वतः प्रदर्शित होगा। लॉगिन तिथि ही लेन देन की रिकॉर्डिंग और वास्तविक लेन देन तिथि होगी। संबंधित उत्पाद चुनेंगे, संबंधित खाता संख्या चुनेंगे, आवश्यकता के अनुसार वाउचर का प्रकार चुनेंगे। यदि समिति का कोई मैनुअल वाउचर होगा तो उसकी संख्या भरेंगे। राशि स्वतः प्रदर्शित होगी। सुरक्षित करें बटन पर क्लिक करेंगे। पुष्टि के लिए पॉपअप में हाँ पर क्लिक करेंगे। फिर पॉपअप में सफलता का संदेश आएगा। उसमें ओके पर क्लिक करने पर वाउचर दिखाई देगा। प्रिंट विकल्प से वाउचर को प्रिंट किया जा सकता है। सदस्य के लॉकर की किराया राशि जमा हो जाएगी। अब हम लॉग विवरण को समझेंगे, जिसका प्रयोजन लॉकर को खोलने के विवरण को सुरक्षित करना है। लॉग विवरण आइकन पर क्लिक करेंगे। ग्राहक सूचना वाले भाग में प्रवेश संख्या दर्ज करेंगे या खोज के माध्यम से सदस्य को खोजेंगे। सदस्य विवरण स्वतः प्रदर्शित होगा। लॉकर तक पहुंच का लॉग विवरण वाले भाग में दाहिनी ओर स्थित प्लस के निशान पर क्लिक करेंगे। एक पॉपअप स्क्रीन खुलेगी। सबसे पहले लॉकर खाता संख्या चुनेंगे। लॉकर का प्रकार और लॉकर आवंटन की तिथि स्वतः प्रदर्शित होंगी।
किसके द्वारा लॉकर का उपयोग किया गया, इसके विकल्प में सदस्य का नाम चुनेंगे। लॉगिन तिथि ही लॉकर का प्रयोग करने की तिथि होगी। इन टाइम यानी आगमन समय में लॉकर कक्ष में प्रवेश का समय भरेंगे और आउट टाइम यानी बाहर जाने का समय के विकल्प में लॉकर कक्ष से बाहर जाने का समय भरेंगे। अवधि स्वतः प्रदर्शित होगी। अधिकृत व्यक्ति का नाम चुनेंगे। अधिकृत व्यक्ति का पद स्वतः प्रदर्शित होगा। लाल रंग के स्टार वाले सभी फील्ड भरना अनिवार्य है। सुरक्षित करें पर क्लिक करने पर सफलता का संदेश आएगा। ओके पर क्लिक करेंगे। इसके साथ ही लॉग विवरण सुरक्षित हो जाएगा। अब हम लॉकर के ब्रेक ओपन यानी लॉकर को तोड़कर खोलने का विवरण भरने की प्रक्रिया को समझेंगे। इस विकल्प का उपयोग तब होगा जब किसी कारण सदस्य के लॉकर को तोड़कर खोलने की आवश्यकता होगी। तोड़कर खोलने का विवरण आइकन पर क्लिक करेंगे। पॉपअप में दो विकल्प दिखेंगे। पहले विकल्प तोड़कर खोलने का विवरण पर क्लिक करेंगे। ग्राहक सूचना वाले भाग में प्रवेश संख्या दर्ज करेंगे या खोज के माध्यम से सदस्य को खोजेंगे। सदस्य विवरण स्वतः प्रदर्शित होगा। तोड़कर खोलने का विवरण कैप्चर करें वाले भाग में लॉकर खाता संख्या चुनेंगे। लॉकर का प्रकार, लॉकर आवंटन की तिथि और लॉकर धारक के द्वारा चाबी के गुम होने की शिकायत स्वतः प्रदर्शित होगी। तोड़कर खोलने का कारण चुनें, शिकायत तिथि भरें, तोड़कर खोलने का प्रभार स्वतः प्रदर्शित होगा। प्रबंधक का नाम भरें, प्रधान कार्यालय के वरिष्ठ अधिकारी का नाम भरें, गवाह एक का नाम भरें और गवाह दो का नाम भरें। अंतिम सूचना जारी करने का रजिस्टर्ड नंबर भी भरें, लॉकर तोड़कर खोलने की तिथि भरें। आवंटित लॉकर संख्या स्वतः प्रदर्शित होगी। नया लॉकर चाबी संख्या यदि कोई है तो भरें। लाल रंग के स्टार वाले सभी फील्ड भरना अनिवार्य है। सुरक्षित करें पर क्लिक करने पर सफलता का संदेश आएगा। ओके पर क्लिक करेंगे। इसके साथ ही लॉकर को तोड़कर खोलने का विवरण सुरक्षित हो जाएगा। अब हम लॉकर तोड़कर खोलने के प्रभार की प्रक्रिया को समझेंगे। तोड़कर खोलने का विवरण आइकन पर क्लिक करें। पॉपअप में दो विकल्प दिखेंगे। दूसरा विकल्प तोड़कर खोलने का प्रभार पर क्लिक करें। ग्राहक सूचना वाले भाग में प्रवेश संख्या दर्ज करेंगे या खोज के माध्यम से सदस्य को खोजेंगे। सदस्य विवरण स्वतः प्रदर्शित होगा। लॉगिन तिथि ही लेन देन की रिकॉर्डिंग और वास्तविक लेन देन तिथि होगी।
संबंधित उत्पाद चुनें, संबंधित खाता संख्या चुनें, आवश्यकता के अनुसार वाउचर का प्रकार चुनें। यदि समिति का कोई मैनुअल वाउचर हो तो उसकी संख्या भरें। राशि स्वतः प्रदर्शित होगी। सुरक्षित करें बटन पर क्लिक करें। पुष्टि के लिए पॉपअप में हाँ पर क्लिक करेंगे। फिर पॉपअप में सफलता का संदेश आएगा। उसमें ओके पर क्लिक करने पर वाउचर दिखाई देता है। प्रिंट करें विकल्प से वाउचर को प्रिंट किया जा सकता है। सदस्य से लॉकर तोड़कर खोलने के प्रभार की राशि प्राप्त हो जाएगी। आइए अब हम लॉकर के अभ्यर्पण यानी लॉकर को सरेंडर करने की प्रक्रिया को समझेंगे। सरेंडर विवरण से संबंधित आइकन पर क्लिक करें। ग्राहक सूचना वाले भाग में प्रवेश संख्या दर्ज करेंगे या खोज के माध्यम से सदस्य को खोजेंगे। सदस्य विवरण स्वतः प्रदर्शित होगा। लॉगिन तिथि ही लेन देन की रिकॉर्डिंग और वास्तविक लेन देन तिथि होगी। संबंधित उत्पाद चुनें, संबंधित खाता संख्या चुनें, आवश्यकता के अनुसार वाउचर का प्रकार चुनेंगे। यदि समिति का कोई मैनुअल वाउचर है तो उसकी संख्या भरेंगे। लॉकर सरेंडर की राशि स्वतः प्रदर्शित होगी। सुरक्षित करें बटन पर क्लिक करें। पुष्टि के लिए पॉपअप में हाँ पर क्लिक करें। फिर पॉपअप में सफलता का संदेश आएगा। उसमें ओके पर क्लिक करने पर वाउचर दिखाई देगा। प्रिंट करें विकल्प से वाउचर को प्रिंट किया जा सकता है। सदस्य से लॉकर को सरेंडर करने की राशि प्राप्त हो जाएगी। आवेदन देखें आइकन पर क्लिक कर हम सदस्य के लॉकर आवेदन को जो हमने पहले भरे थे उनको देख सकते हैं और उसे संशोधित भी कर सकते हैं। स्क्रीन पर दाईं ओर ऊपर रिपोर्ट आइकन पर क्लिक करने पर हम लॉकर से संबंधित रिपोर्टें जनरेट कर सकते हैं। ये रिपोर्टें तीन श्रेणियों में विभाजित हैं, अन्य, CAS और MIS। आइए उदाहरण के रूप में एक रिपोर्ट देखते हैं। अन्य रिपोर्ट के अंतर्गत हम लॉकर किराए पर लेने वालों का रजिस्टर पर क्लिक करेंगे। देखें पर क्लिक करने पर किराए पर लिए गए लॉकरों की रिपोर्ट का रजिस्टर प्रदर्शित होगा। रिपोर्ट को डाउनलोड या प्रिंट किया जा सकता है। इस प्रकार लॉकर संबंधी प्रक्रियाओं की जानकारी पूरी होती है। बहुत बहुत धन्यवाद।